हेलो स्टूडेंट्स, बेसिकली अगर अपन देखें तो राउंड वन का जो नीट का था कट ऑफ वो आ चुका है और उसको अपन बेसिकली कंपेयर करेंगे जो नीट 2021 था उसके साथ अपन इसको कंपेयर करते हैं। चलिए शुरू करते हैं। तो देखें अगर अपन कैटेगरी वाइज देखें तो जनरल कैटेगरी का जो रैंक तक गया है वो है seventy thousand four hundred one, O B C का देखें तो वो है eighteen thousand thirty four, E W S देखें तो eighteen thousand nine hundred eighty nine और अगर एस सी कैटेगरी देखें तो वो है eighty nine thousand eight hundred forty two और एस टी कैटेगरी देखें तो वो है one lakh twenty three thousand seventy one. Similarly अगर अपन इस रैंक पर बेसिकली अगर मार्क्स की बात करें तो वो करीब करीब है जनरल के लिए सिक्स ज़ीरो एट, ओ बी सी के लिए है six zero six, E W S के लिए है सिक्स ज़ीरो फाइव, एस टी के लिए है फोर नाइन्टी टू और एस टी के लिए है फोर फिफ्टी फोर। अगर अपन इसको अगर पिछले साल यानी कि जो नीट 2021 था उसके साथ अब अगर अपन इसको कंपेयर करें तो जनरल के लिए जो रैंक गया था वो था thirteen thousand nine hundred seventy, O B C का जो रैंक था वो है वो था fourteen thousand nine hundred thirty, E W S था fifteen thousand six hundred sixty two. Similarly जो था एस टी और एस सी उसके भी जो है रैंक अगर एस सी की बात करें तो वो seventy eight thousand seven hundred eighty, S T का है eight one lakh twenty five hundred eighty nine. Similarly अगर इस मार्क्स पे अगर, सॉरी इस रैंक पे अगर अपन मार्क्स की बात करें तो वो था बेसिकली जनरल के लिए सिक्स ट्वेल्व, ओ बी सी था सिक्स टेन, ई डब्ल्यू एस का सिक्स ज़ीरो एट और एस सी एस टी का था five zero seven and four five eight respectively. तो देखिए तो जो नीट 2021 था और नीट 2022 है उसमें बेसिकली, बेसिकली रैंक का फ्लक्चुएशन हमें देखने को मिला है और कारण इसका यह है कि बेसिकली जो इस साल है कुछ मेडिकल कॉलेज नए खुले हैं तो इसी कारण जो रैंक है बेसिकली वो डाउन गया थोड़ा सा कंपेरेटिवली देखें तो। और अगर अपन सेकेंड राउंड में अपन यू नो अनुमान लगा सकते हैं कि जो कट ऑफ होगा वो बेसिकली रैंक क्या अगर अपन देखें आसपास तो ट्वेंटी टू थाउजेंड जनरल को मिल सकता है कोई भी M B S college. So stay in tune with, with us. We are uploading, uh, N C E R T questions of physics, chemistry and biology so that you can you know boost up your preparation for NEET 2023 and the student who want to take a drop also. Thank you.